अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जनाब आज लास्ट डे है हमारा इस घर में, क्योंकि हम लोग जा रहे हैं हमेशा के लिए Lahore छोड़ के। तो यहाँ पे पैकिंग हो रही है, जैसा कि आप मेरे पिछले व्लॉग्स में देख रहे हैं कि हम लोग shifting कर रहे हैं। और अब आप लोगों ने कहना कि बाजी बस कर दो shifting shifting, और इतने व्लॉग आप लोगों ने आपने shifting के जो है ना वो शेयर कर दिए हैं। तो पिछली वीडियो में मुझे ना एक दो कमेंट्स आए थे। एक्चुअली बात यह है कि जो मेरा कंटेंट होता है, जो कुछ हो रहा होता है, मैंने वही शेयर करना होता है ना। मैं मज़ीद कुछ और तो नहीं ना शेयर कर सकती। तो ज़ाहिर है आजकल shifting कर रही हूँ, तो ज़ाहिर है shifting वाले व्लॉग ही आप लोगों को मिलेंगे ना। तो खैर यहाँ पे जो मसाला बॉक्सेस थे ना, मैंने इनको ना टेप लगा ली थी अच्छे से, ताकि ये खुले ना उसमें, क्योंकि हमने इतनी दूर आउट ऑफ सिटी जाना है, तो मैं चाह रही थी कि अच्छे से हर चीज़ जो है ना वो पैक हो जाए। तो किचन तो माशाल्लाह से हमारा तकरीबन ऑलमोस्ट जो है ना वो पैक हो गया था। अभी बाकी बड़े बड़ी चीज़ें होने वाली थी, वो भी आज साथ साथ हो जानी है। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह आज हमने चले जाना, shifting कर लेनी है। शाम का हमारा प्रोग्राम है जाने का, तो रात दस बजे का ना वो दिया हुआ है हमने, उसको ऑर्डर दिया हुआ डाले वाले को। और अभी यहाँ का ये लिविंग सर्टिफिकेट भी हमने आज बनवा लिया था, स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट, क्योंकि वहाँ जाके ना हम इसको नए स्कूल में इंशाल्लाह एडमिशन करवाएंगे, क्योंकि अभी तो छुट्टियाँ होने वाली हैं, मई चल रहा है, तो मई के एंड में गर्मियों की छुट्टियाँ हो जानी हैं। तो हमने कहा कि छुट्टियों के बाद ही इसका एडमिशन करवाएंगे, क्योंकि अगर अभी हमने करवा दिया ना इसका एडमिशन, तो फिर आगे तीन महीने जो छुट्टियाँ तो हमें इसकी ना फ़ीस देनी पड़ेगी। तो हमने कहा कि एक महीने के लिए अब इसकी आगे इतनी फ़ीसें अदा करनी पड़ेंगी, तो हम इसको ना छुट्टियों के बाद ही एडमिशन करवाएंगे। और उतनी देर मैं घर में ना इसको स्टडी करवाया करूँगी, जो इसका सिलेबस है, या फिर इसके बाबा पढ़ा लिया करेंगे, या अगर ऐसा भी हो सकता है कि हम टीचर इसके लिए तब तक रख लेंगे घर में इसको स्टडी करवाने के लिए। तो खैर यहाँ पे जो है ना वो पैकिंग का काम ज़रा तेज़ी से चल रहा था। सिलाई मशीन भी हम लोगों ने पैक कर दी हुई थी, अभी पैक कर रहे हैं। और बहुत बहुत काम थे आज भी, इतने ज़्यादा काम थे कि मेरी बस हो गई थी। और आज भी मैंने पैनाडोल ली थी, और पैनाडोल लेने के बाद ही मैं काम पे लगी हुई थी, क्योंकि बस हो जाती है इंसान की काम करते करते, जब shifting आपने ख़ास तौर पे करनी हो। तो खैर ये है मेरा वो किचन जहाँ से मैंने <laughs> यूट्यूब चैनल अपना ग्रो किया था, और इसी किचन में अल्लाह ताला ने मुझे यूट्यूब पे कामयाबी दी थी। यहाँ पे मैंने बहुत मेहनत की है, तीन साल स्ट्रगल है इसी घर में, इसी किचन में। तो अब और मुझे थोड़ी उदासी भी हो रही थी कि मैं इस घर को छोड़ के जा रही हूँ, जहाँ पे अल्लाह ताला ने मुझे कामयाब किया किया था। सारी स्ट्रगल इसी घर में, इसी किचन में थी। तो खैर उसके बाद मैंने ना इतनी थक गई, मैंने ना आज दिल कर रहा था कि लास्ट टाइम बस आइस फूड से ना ये मंगवा लूँ, क्योंकि ये मेरा फ्रूट सैलड जो है ना फेवरेट है। तो मैंने कहा लास्ट टाइम खा लेती हूँ, पता नहीं कब Lahore वापस दोबारा मेरा चक्कर लगेगा। और मैं ये फ्रूट सैलड तो बहुत मिस करूँगी वहाँ जाके ना khanewal में। पता नहीं यहाँ पे ये मिलता होगा कि नहीं, ये तो मुझे नहीं पता। वहाँ पे भी अच्छे खाने मिलते हैं, लेकिन ये वाला फ्रूट सैलड तो मेरा फेवरेट था। तो खैर आज मैंने दोपहर में यही खाया था, यही मेरा आज का खाना था।
तो इतनी देर में आप वीडियो को लाइक कर दें, अगर आपने लाइक नहीं किया और चैनल पे नहीं हुआ तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़े मज़े के व्लॉग्स जो है ना वो आप मिस ना कर सकें। बस एक आधा और व्लॉग आएगा, फिर हमारी शिफ्टिंग इंशाल्लाह हो जाएगी। तो खैर अभी नेक्स्ट डे हो चुका है मॉर्निंग और मैं नाश्ता बनाने नीचे ही आ गई थी अपनी देवरानी के किचन में, क्योंकि ऊपर हम इतना मैस था कि मैं नाश्ता नहीं बना सकती थी। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मेरी देवरानी के चैनल पे इतना प्यार दिखाया। मैं हैरान हो रही थी कि माशाल्लाह उनके इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर आ गए हैं। जब मैंने उनको लास्ट वीडियोस में ना उनके चैनल के बारे में आप लोगों को बताया था तो आप लोगों ने उनके चैनल को सब्सक्राइब किया। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वो भी काफ़ी अरसे से स्ट्रगल कर रही हैं और अल्लाह ताला हर इंसान की स्ट्रगल जो है ना वो कबूल करता है और एक ना एक दिन कामयाबी ज़रूर मिलती है। तो इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि जितने भी न्यू यूट्यूबर्स हैं अल्लाह पाक सबको कामयाब करे, सबकी मेहनत का सिला उनको ज़रूर मिले। तो खैर मैंने यहाँ पे फिर आलू वाले पराठे बना लिए थे, टिक्कियाँ पड़ी हुई थी तो मैंने कहा चले मैं आलू के ना आज पराठे बना लेती हूँ नाश्ते में। तो खैर वो सो रही थी इस टाइम क्योंकि उनके बेबी की रूटीन ऐसी है ना, वो दिन के टाइम सोता है और रात को ना वो उठता है। तो फिर रात का खाना वो बना देती थी और दिन नाश्ता जो है ना मैं सुबह खुद ही बना लाती थी उनके किचन में जाके। तो ये लास्ट हमारा नाश्ता था जो उनके किचन में बन रहा था, क्योंकि उसके बाद तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट जो है ना वो अपने न्यू घर में जाके ही नाश्ता करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो। खैर नाश्ता करने के बाद फिर हस्बैंड और मैं हम दोनों लगे हुए थे। फिर हमने अपना ओवन जो था ना ये जिसमें हम खाना गर्म करते हैं वो भी पैक कर लिया। फिर फ्रिज रह गई थी तो समझ नहीं आ रहा था फ्रिज का क्या करें, <laughs> सामान सारा मैंने कहा चलेंगे गाड़ी में ही रख लेंगे सारे फ्रिज का जितना भी सामान है। और इतना मैस था ना फ्रिज के दरवाज़ों में। आप लोगों की तरह जैसे आप आम हाउस वाइफ होती हैं ना जिन्होंने किचन ये जो फ्रिज के दरवाज़े में इतना मैस किया होता है, मैं भी आप लोगों की तरह वैसे ही हूँ। और इतना मैस होता है ना मेरे फ्रिज के दरवाज़ों में भी बहुत सामान पड़ा होता है। तो ये जो अभी आप कार्टन देख रहे हैं ना ये फुल हो गया था, ये वाला कार्टन, इतना सामान था फ्रिज के डोर्स में। तो खैर मैंने ये सारा सामान रख लिया और मैंने कहा कि चले मैं ना उधर जाके ना इंशाल्लाह फिर फ्रिज को चालू करूँगी और फिर ये सारा सामान जो है ना वो वापस रख देंगे। तो खैर ये है वो मेरा किचन, ये तकरीबन खाली होता जा रहा था। अब इंशाल्लाह एंड पे ना मैं सारा घर भी आपको दिखा दूँगी जब बिल्कुल सब कुछ ख़त्म हो जाएगा ना, इस घर में सारा सामान चला जाएगा। तो खैर यहाँ पे फिर हम लोग नीचे आ गए थे क्योंकि पेटी हमारे नीचे वाले पोर्शन में पड़ी है ना, तो वहाँ पे आके भी हमने सारे बिस्तर जो थे ना वो बांध दिए थे, छोटे छोटे जितने भी थे, क्योंकि पेटी जो है ना वो डाले में जब रखनी थी फिर बिस्तर भी तो रखने थे। मैंने कहा बिस्तर गंदे हो जाएंगे, इनको ना बांध देते हैं गठड़ियों में। तो फिर जितने भी तकिए थे, पिलो थे, कुशन वगैरह, गद्दे, रज़ाइयाँ, वो सारा कुछ जो हम लोगों ने ना फिर गठड़ियों की सूरत में बांध लिया था ताकि मूव करने में ना ईज़ी हो जाए। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हालात ख़राब हुए थे, हमें डर भी लग रहा था जाते हुए कि पता नहीं क्या हो गया, अल्लाह ताला बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह। सब ने इतनी दुआएं की हमारे लिए और बार बार मेरी फैमिली में भी सारे कॉल करके पूछ रहे थे और ससुराल में भी सबको इतना ख्याल था, सारे बार बार कॉल करके पूछ रहे थे कि कब निकल रहे हो और रास्ते में कोई मुश्किल तो नहीं आई। तो इंशाअल्लाह जो नेक्स्ट व्लॉग होगा ना उसमें हम लोग निकल चुके होंगे यहाँ Lahore से, और फिर नेक्स्ट व्लॉग जो है ना आपको मेरे khanewal से मिलेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं Lahore छोड़ के जो है हमेशा के लिए जा रही हूँ, फ़िलहाल तो हमेशा के लिए जा रहे हैं, अभी कोई पता नहीं कि फ्यूचर में हम वापस आ पाएंगे या नहीं, अभी कुछ पता नहीं है इस बारे में।
अच्छा खैर तो यहाँ पे मैंने डस्टबिन्स भी वॉश करवा ली थे। अबीहा का स्टोर से जितना भी इसका टॉयज़ वगैरह था वो सारे निकलवा लिए थे। एसी भी उतरवा लिया था, बंदे बुलवाए थे एसी उतारने के लिए हायर वाले। इन्होंने घर आके ना एसी उतार दिया था, थोड़ी सी फ़ीस ली थी इन्होंने आठ सौ रुपया बस और फिर उन्होंने सारा ये आउटर इनर सारे उतार दिए थे। ये देखिए अब करंट सिचुएशन जो है ना मेरे घर की ये अभी पंखे उतारे जा रहे हैं, फिर पर्दे भी उतारने थे मेरी हेल्पर और उसका हस्बैंड और उसका बेटा आ गए थे हमारी हेल्प करवाने के लिए। उन्होंने बहुत ज़्यादा हमारी हेल्प करवाई तो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो खैर मैं, मैंने मेरी हेल्पर ने और मेरे हस्बैंड ने, हेल्पर के हस्बैंड ने सबने मिल के ही बहुत बहुत काम किए थे आज और लिटरली हम इतने थक गए थे कि हमारी बस हो गई थी। फिर ये कुकिंग रेंज भी मैंने यहाँ से निकलवा लिया था, क्योंकि जैसा कि मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैंने अपनी बड़ी नंद को देना है, उन, वो बेकिंग किया करेंगे इस पर क्योंकि ये मेरे किसी काम का नहीं है, मैंने क्योंकि वहाँ पे गैस भी नहीं है, हमने सिलेंडर यूज़ करना है और दूसरा मेरे पास इलेक्ट्रिक भी है, इसलिए मुझे इसकी अब ज़रूरत नहीं थी। और यहाँ पे जनाब बेड भी खुल चुका था, आपको बस लास्ट मोमेंट्स नज़र आ रहे हैं शिफ्टिंग के, <laughs> जब बिल्कुल तैयार हो जाता है ना सब कुछ शिफ्टिंग के लिए तो वो वाला व्लॉग है आज का। तो यहाँ पे बेड ओपन हो चुका था, खुल चुका था। सोफ़े मैंने कहा था ऐसे ही रख लेंगे कवर्स के साथ ही ना उसमें डाले में। तो यहाँ पे ना मेरा बेड भी टूट गया खोलते हुए, पता नहीं कैसे, तो अब जाके सही करवाते हैं। फिर वाशिंग मशीन भी यहाँ पे तैयार हो चुकी थी जाने के लिए और बाकी भी जितना स्टोर का सामान था सारा आ चुका था। और यहाँ पे मैंने बास्केट्स, टब्स वगैरह वॉश करवा के वो भी पैक कर लिया। मतलब सब कुछ ही मैं पैक कर रही थी, फिर भी इतना घर मेस मेस हुआ हुआ था ना कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, इतना मेस था। और अल्लाह का लाख लाख करोड़ बार शुक्र है कि मुल्क के हालात जो है ना पहले से बेहतर हो चुके हैं, क्योंकि हमें बहुत ही डर लग रहा था निकलते हुए। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हम अपनी मंजिल पे पहुँच जाएंगे आसानी से, अल्लाह ताला ने चाहा तो। तो फिर इंशाअल्लाह मेरे नेक्स्ट जो व्लॉग होंगे वो आपको khanewal से देखने को ही मिला करेंगे। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मेरे व्लॉग्स इतने ज़्यादा पसंद किए शिफ्टिंग वाले। तो बीच में नेट चला गया लेकिन आप लोग देख नहीं पाए, लेकिन जब नेट आ जाएगा ना आप मेरे व्लॉग सारे पिछले देख लीजिएगा जो जो मैंने अपलोड किए हैं। अच्छा खैर तो ये मैं बताना भूल गई कि मेरी देवरानी ने और मेरी नंद ने हमारा khanewal वाला घर जो है ना दोबारा से वॉश किया, क्योंकि हम सीढ़ियाँ रह गई थी, इसके अलावा कबर्ड ऊपर वाले रह गए थे किचन के, फिर वो उन्होंने जाके ना बहुत अच्छे से क्लीन किया। उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अगर वो व्लॉग देख रही हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से चमक रहे हैं। अब ये है कि जाके ना आराम से सेटिंग भी हो सकेगी। फिर मेरी देवरानी ने वीडियोज़ बना के भी मुझे भेजी थी व्लॉग में लगाने के लिए, ताकि मैंने कहा मैं आपको दिखा दूँ करंट सिचुएशन। ये अच्छे से उन्होंने दोबारा से क्लीन किया, क्योंकि जब एक बार घर हम क्लीन करके आ गए थे ना, एक वीक तो हो चुका है तकरीबन इस बात को, तो सारा घर हमसे नहीं साफ़ हुआ था कि सीढ़ियाँ गराज वगैरह रह गए थे, वाशरूम रह गए थे, किचन के ऊपर वाले कबर्ड्स रह गए थे, दरवाज़े साफ़ होने वाले थे। वो मेरी नंद ने और मेरी देवरानी ने, इसके अलावा मेरे ब्रदर इन लॉज भी साथ लगे थे, उन सब ने मिल के जो है ना पूरा घर साफ़ किया। उन सबको बहुत बहुत शुक्रिया, दोबारा से शुक्रिया अदा करती हूँ।
और आप लोग भी कहते हैं कि आपके ससुराल वाले माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं और आपके मायके वाले भी, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत लकी हूँ कि इतने अच्छे ससुराल और इतना अच्छा मायका मुझे मिला है। तो अल्लाह ताला इसी तरह हमारा प्यार मोहब्बत जो है ना वो सलामत रखे। तो बस यही था आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग भी आपको अच्छा लगा होगा। व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक और शेयर कर दिया करें। इसके अलावा इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर लिया करें ताकि मज़े मज़े के व्लॉग्स जो है ना आप मिस ना कर सकें। अल्लाह हाफिज़।